Hello and welcome back students to my YouTube channel तो वीडियो में हम बात करने वाले पैरामेडिकल के बारे में पैरामेडिकल के जो different different courses हैं उनके application forms रिलीज हो चुके हैं उसके बार में बात करेंगे क्या eligibility है कैसे apply कर सकते हो application form जो है कब close होने वाले हैं fees यहां पर कितनी है सब कुस details ही हम बात करने वाले तो वीडियो को काफी साथ informative रहने वाली है important रहने वाले step by step discuss करेंगे मैं तुम्हें apply करके भी बताऊंगी तो वीडियो को last तक देखना ऐसी लगा था updates information पाने के लिए चैनल को subscribe करके notification को on कर देना तनू forgot वाले भी चैनल को subscribe कर देना वहां पर भी important वीडियो में डालती रहती हूं तो चलो बात कर लेते हैं application form के बारे में तो application form जो है release हो चुके तुम्हें पता है कि paramedical के कितने सारे courses रहते हूं सभी के application form एक ही साथ जो है release होते हैं like physio therapy के MLT के जो different different courses हैं जो है जितने भी courses हैं सभी के सभी के application form एक साथ ही निकलते हैं तो यह भी काफ़ी opportunity रहती है कि तुम्हें हर कोई paramedical की course के लिए अलग से apply करने की कोई जुरूरत नहीं होती है सब के एक साथ ही निकलते हैं जो है तुम्हें जिसमें भी admission मिले तुम उसमें ले सकते हो एंडिस university में जो है direct admission रहने वाला है 12th marks के basis पर वीडियो काफ़ी जदा like interesting भी रहने वाली है तो बात कर ले हम यहां पर कब तक application form जो है like close होंगे तो यहां पर application form जो है close होंगे 11 जुलाई को 11 जुलाई को जो है close होने वाले paramedical के application form एंड यहां पर कुछ courses हैं जिनके जो 18 जुलाई को close होने वाई like MHA, MPT, MSC, MLT, DHT के तो इनके application form 18 जुलाई को close होंगे और इसके साथ साथ यहां पर जो थेरपी के जो है यहां पर 11 जुलाई को close हो जाएंगे and BSC courses के लाइक जो है MLT, RDA, RT इनके 11 जुलाई को एंड जो lateral entry के जो course है जो की like two year post diploma के जो courses है into MLT वेगरा तो उसके भी 11 जुलाई को जो है application form close हो जाएंगे तो application form की fees की कितनी रहने वाली तो यहां पर जो थोड़ा से नोंने difference कर दिया है तो एक paramedical में जो भी courses है उनके application की जो form है उसकी fees को थोड़ा सा differentiate कर दिया लाइक फीजियो थेरपी की जो भी allied health science courses है लाइक फीजियो थेरपी और भी जितने भी administrative जो भी पोसिस है उनके हम बात करें स्टे जोंस medical college के बारे में तो इसके जो है इन लाइक हर कोई course के जो है अभी application form like medical में बात करें तो nursing के पे application form इसके निकल चुके है BAC nursing के post basic MSC nursing के ए NBCC के वह हम previous videos में discuss कर चुके हैं बट paramedical के regarding जो है हमने एक बार भी discussion नहीं किया था तो यह video paramedical के regarding रहने वाली है and यहाँ पर जो है complete यहाँ पर 12th base पे ही admission रहने वाल है वैसे तो यहाँ पर admission के लिए entrance exam और interview रहता था हर साल but इस बार जो है इन्होंने covid की situation को देखते ही क्या कर दिया है कि इस बार जो है यह लोग ना ही interview लेने वाले हैं ना ही entrance exam लेने वाले हैं तो direct ही admission रहे का 12th के marks के according तो complete हम बात करेंगे तो यह हमने जान लिया कि क्या क्या यहाँ पर like fees वगरा लगने वाली है तो क्या यहाँ पर जो है क्या selection process है तुम देख लो तो 2021 से 2022 के जो selection process है वो यहाँ पर जो university policies के according जो marks के basis पर रहने वाला है जितने भी candidates ने 10th और 12th में marks obtained किये हैं उन्हीं के basis पर यहाँ पर admission रहने वाला है अगर यहाँ पर master के लिए कर रहे हैं तो जो graduate courses है उन्हें कितने पर marks obtained किये हैं उनकी according है आपर selection रहने वाला है ठीक है तो यह selection process है 2021 से 2022 के लिए तो यहाँ पर हम बात करें कि कैसे फिर हमें पता लगेगा कि हमारा admission हुआ या नहीं हुआ तो जो भी selected candidates होंगे जितने भी courses हैं paramedical के उनमें जो selected candidates होंगे उनकी list announce हो जाएगी official website पर STJones की जो official website that is www.stjones.in इस पर जो है 17 July को यहाँ पर जो है अपनी जो है list complete आ जाएगी selected candidates की in case of vacant seat तो यहाँ पर second round होगा and second round के लिए दोबारा से open होंगे and website पर जो है announce कर दिया जाएगा तो अभी के लिए यही update की 17 July को जो है तुम apply कर दो तो यहाँ पर 17 July को जो है इसका direct result आ जाएक और 11 July तक तुम apply कर सकते हो ठीक है तो काफी लाइक इससे तो अच्छा क्या ही होगा इससे तो like better मैं नहीं बोल सकती हूं कि डारेक्ट ही तुम्हें कहीं जाना भी नहीं है online form तुम्हें fill करने है और 12th basis पर ही admission होने वाले और तुम्हें डारेक्ट जो है घर जो को तुम्हें fill करना होगा और काफी साधा easy हो जाएगा ठीक है तो यहां पर जो हमें बोलूंगी कि तुम paramedical के लिए apply कर दो यहां पर ताकि जो है ऐसी जो भी application form रहते हैं जो की percentage के basis पर रहते हैं उनमें apply कर देना चाहिए ठीक इतना जादा सोचना नहीं चाहिए तो यहां पर master का जो रहेगा master के लिए मैं previous वीडियो में डिसकस किया था जो master के जो nursing की courses है उनमें भी जो master के यहां पर paramedical की courses है उसमें भी उसमें जो है interview लेते हैं तो उसमें interview रहने वाला बट जो यूजी courses है जो की यूजी paramedical courses है लाइक बीपीटी बगरा MLT बगरा उनमे interview नहीं रहे हैं हम official website पर आ चुके हैं that is stjonesadmission.in hashtag alliedhealthsciences टीक है तो इस पर जो है हमें आ जाना है या फिर वहीं पर जो है तुम जब stjones.education.in की official website उपन करोगे तो वहीं पर तुम्हें मिल जाएगा कि notification सबसे उपर तुम्हें like open हो जाएगा जैसे website तुम उपन करोगे कि यहां पर जो है paramedical care इसके application form निकल चुके है nursing के तो वहां पर तुम्हें click कर देना है then तुम्हें paramedical पर click कर देना है then तुम यहां पर जो है आ जाओगे ठीक है वरना तुम Google पर डारेक्ट यह type करोगे तो भी official website पर तुम पहुँचे जाओगे तो इसके regarding पर तुम्हें थ PSE के काफ़ जादा paramedical के काफ़ जादा courses offer करते लैटरल एंटर के भी courses यह लोग offer करते हैं तो MLT वेकर MPTA और MHA Masters के भी program के जो भी courses है वो यहां पर जो है यह लोग करते हैं तो ठीक है तो अभी मैं तुम्हें बताऊं कि कैसे apply कर सकते हैं तो admission bulletin अगर तुम्हें download करना होग online admission application form for the MLT, MIT, RDAPT तो यहां पर जो है तुम्हें नीचे सब के link मिल जाएंगे like BPTT के तो तुम्हें जो किसी भी एक link पर click कर देना है तो मैं BPT के लिए कर रही हूं तो बाकि तुम MLT वेगरा के लिए किसी के लिए भी कर सकते हो सब के लिए open हो चुके है तो तुम्हारी जो तुम्हें एक reference के लिए दिखा रही हूं तो यहां पर जो तुम देख सकते होगी application form जो है open हो चुका है एंड यहां पर जो है तुम application form को जो है फिल कर सकते हो इसमें चो तुम्हें कुछ अपने like details फिल करनी होगी name, middle name, last name, email id तो यह सभी जो है तुम्हें फिल करके register हो नहीं था मैंने तुम्हें complete guide किया कि कैसे तुम्हें application form में फिल कर सकते हो बाकि जो है यहां पर कितने percentile marks चाहिए तो 45 percentile marks यहां पर जो है requirement एडिक है तो 45 percent marks यहां पर चाहिए है admission के लिए and 40 percent जो है जो category रहती है like SE or schedule cast के लिए उनके लिए चाहिए but 45 percent marks minimum होने चाहिए तु तुम्हें यहां पर apply कर सकते हो boys भी कर सकते है girls भी कर सकते है no restriction and 17 year minimum age होनी चाहिए तो कुछ और भी further detail नहीं है बाकि admission browser तुम download करके जो है पढ़ भी सकते हैं चीजों को तो मिलेंगे next new update के साथ next new video के साथ वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को like share कर देना ऐसी लगा त updates और information पाने के लिए चैनल को subscribe कर देना thank you